Hello everyone, this is me Nidhi Gupta, your English coach. Easy अंग्रेजी की सीरीज़ में आप लोगों का स्वागत है और इस सीरीज़ में आज जो हम वीडियो करने वाले हैं that is about question tags. Yes, तो आज हम लोग पढ़ेंगे question tags के बारे में, क्या होते हैं question tags, इनकी फॉर्मेशन कैसे होती है, किसी भी सेंटेंस में इनको यूज़ कैसे करना है और कितना इंपॉर्टेंट होता है question tags को सेंटेंसेस में यूज़ करना, ये सब आज हम सीखेंगे। तो देखो, सबसे पहले जो question tags होते हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चों, अपनी लैंग्वेज में वैरायटी लाने के लिए, उसको और ज़्यादा स्टाइलिश बनाने के लिए आपको question tags यूज़ करना चाहिए। question tags को नेटिव स्पीकर्स बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, इसीलिए उनके जो, अ, बोलने का तरीका है उसमें बहुत ज़्यादा फ्लो भी आता है। ऑन the other hand आप question tags को क्या कर सकते हैं, सेंटेंसेस में, आंसर राइटिंग में भी यूज़ कर सकते हैं, तो आपका आंसर जो है वो बहुत फ्लो में लगेगा। जो कंटेंट के मार्क्स होते हैं ना भाई, अ, आइडिया का फ्लो कैसा है, उसमें आपको यहाँ पर बहुत हेल्प मिलने वाली है with the help of question tags. तो आज हम लोग question tags को सीखेंगे। आपको यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिखाई दे रहे होंगे बच्चों, is it, uh, isn't it cold outside, have you read the book, do you like coffee. ये सारे जो क्वेश्चंस हैं आपको दिख रहा होगा, ये सारे जो सेंटेंसेस हैं ये क्वेश्चंस हैं। तो मैंने सीधा सीधा पूछ लिया, इजंट it cold outside, या फिर is it cold outside, have you read the book, do you like coffee. Simple simple questions आपको यहाँ पे, आ, दिखाई दे रहे होंगे, राइट। अब इन क्वेश्चंस को क्या हम क्वेश्चन टैग की हेल्प से पूछ सकते हैं और कोई और तरीका है क्या क्वेश्चंस को पूछने का, राइट। तो वो आज मैं आपको अब यहाँ पर बताने वाली हूँ। तो देखो, क्वेश्चन को पूछने का दूसरा तरीका, और ये जैसे कि मैंने बोला नेटिव स्पीकर्स के थ्रू यूज किया जाता है और थोड़ा स्टाइलिश भी होता है। तो अगर मुझे पूछना है इजंट it cold outside, मेरा सेंटेंस नेगेटिव है तो मैं एक और नेगेटिव सेंटेंस यहाँ बनाऊंगी। मैं बोलूंगी it is not cold outside, it is not cold outside. Answer नहीं देना है, क्वेश्चन ही पूछना है। तो क्वेश्चन अभी बनेगा, कॉमा लगा के मैं बोलूंगी is it, और ये इंट्रोगेटिव जो मार्क है लास्ट में लग जाएगा। तो क्वेश्चन बन गया it is not cold outside, is it. दूसरा क्या है, have you read the book, have you read this book. So you, हम सिंपल बनाते हैं ना जब स्टेटमेंट, तो सब, अ, सब्जेक्ट से शुरू करते हैं, प्रोनाउन से शुरू करते हैं। तो मैंने लिख दिया you, you have read this book, you have read this book, comma haven't you, haven't you, क्या नहीं पढ़ी है क्या। Uh, do you like coffee, तो क्वेश्चन बनेगा you like coffee, don't you.
don't you. ये जो डी है ये स्मॉल ही बनेगा बच्चों, प्लीज आप इन इसको कैपिटल मत बनाना। अब इन सेंटेंसेस को ध्यान से देखिए एक बार। क्वेश्चन था इजंट इट कोल्ड आउटसाइड, मैंने बनाया it is cold outside, is, uh, it is not cold outside, is it? Have you read this book, you have read this book, haven't you? Do you like coffee, you like coffee, don't you? तो ये जो है ना इसको क्वेश्चन टैग बोलते हैं बच्चों। ये जो लास्ट में लिखा हुआ है ना इसको बोलते हैं क्या, ये जो लिखा हुआ है इसको बोलते हैं क्वेश्चन टैग। अब क्वेश्चन टैग का क्या मतलब हो गया कि भाई एक टैग लगा दिया पीछे, और हिंदी में अगर लोकल भाषा में इसको बोले ना तो इसको बोलते हैं है ना, राइट, है ना। जब हम लोग हिंदी में ऐसे बोल रहे होते हैं ना, एक्चुअली वो यही होता है। तो देखो हम अपनी लोकल लैंग्वेज में, नेटिव लैंग्वेज में, हिंदी में जब बोल रहे होते हैं तो हम कितना कहते हैं ना, ये तेरा पर्स है ना, देखो कॉफ़ी नहीं पसंद है ना, देख रहे हो, तो हम है ना बहुत यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि ये नेटिव तरीके से खुद से नेचुरली निकलता है। ऐसे ही फॉरेनर्स का मतलब कि जिनकी english ही नेटिव लैंग्वेज होती है, तो वो सीधे सीधे क्वेश्चंस ना पूछ के इस तरीके से क्वेश्चंस पूछते हैं, जो यहाँ पे ये question tags लगे हुए हैं। सीधे सीधे क्वेश्चंस नहीं पूछते, इस तरीके के क्वेश्चंस पूछते हैं question tags के थ्रू। समझ में आ गया आपको? अब इन question tags को फॉर्म करने के रूल्स हैं बच्चों, कौन से टेंस के साथ कैसा क्वेश्चन टैग लगेगा, इंपेरेटिव है तो क्या होगा, सब्जेक्ट नहीं है तो कैसे होगा, पॉजिटिव सेंटेंस है तो कैसे होगा, नेगेटिव सेंटेंस है तो कैसे कैसे होगा। तो विद इन नेक्स्ट फाइव मिनट्स हम लोग ये सारे रूल्स कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्वेश्चन टैग आपको समझ में आ गया, ये जो लास्ट में लिखे हुए हैं ये सारे क्वेश्चन टैग हैं। अब इनकी फॉर्मेशन देखो एक बार। जब आप इनकी फॉर्मेशन देखोगे ना तो आपको एक चीज़ रियलाइज होगी बच्चों कि इनमें दो चीज़ें मेजर हैं। क्या? एक तो है हैव मतलब कि हेल्पिंग वर्ब, और दूसरा है यू मतलब कि प्रोनाउन, राइट। सब में सेम मिलेगा। देखो डोंट हेल्पिंग वर्ब हो गई आपकी, यू प्रोनाउन हो गया, इज हेल्पिंग वर्ब हो गई आपकी, और इट अ प्रोनाउन हो गया। मतलब कि रूल जो है हम बाद में देखेंगे, सबसे पहले इनका फॉर्मेशन देख लेते हैं। मेजर फॉर्मेशन हमारे पास में क्या होने वाला है, एक हेल्पिंग वर्ब होना कंपलसरी है। अब ये हेल्पिंग वर्ब कहाँ से आएगी? ये वही हेल्पिंग वर्ब होगी बच्चों जो इस सेंटेंस में होगी, राइट, जो हमारे मेन सेंटेंस में होगी। मान लीजिए ये है इट इज नॉट, तो इज ही मेरी हेल्पिंग वर्ब निकल कर आएगी। हैव यू, तो हैव ही मेरी हेल्पिंग वर्ब निकल के आएगी। टेंस वही होगा, टेंस, ठीक है। हेल्पिंग वर्ब मतलब कि जो उसका टेंस है वो सेम रहेगा, क्योंकि हैव का हैज हो सकता है, हैज का हैव, इज का एम आर हो सकता है, मतलब सेम टेंस में इज एम आर चेंज हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि प्रोनाउन का कुछ भरोसा नहीं ना, कभी सिंगुलर कभी प्लूरल, तो सेम टेंस रहेगा। प्लस जो प्रोनाउन लिखा होगा वही प्रोनाउन यूज होगा, या फिर मान लीजिए नाउन लिखा हुआ है तो उसी नाउन के हिसाब से प्रोनाउन ऐड होगा, ठीक है। क्या लिख दिया मैंने, प्रोनाउन, मतलब कि <clears throat> हम्म, मतलब कि क्या हुआ, आ, मान लीजिए मेरा नाउन है लड़की का तो शी लगाएंगे, नाउन है लड़के का तो ही लगाएंगे। ये मेजर पॉइंटर्स हैं हमारे पास में जो पता होने चाहिए। अब कुछ रूल आएंगे, फाइव रूल्स हैं टोटल, वो फाइव रूल्स मैं आपको बताना शुरू करूंगी। तो फॉर्मेशन समझ आ गई, एक हेल्पिंग वर्ब होगी बच्चों और वो उसी टेंस में लिखनी पड़ेगी जिस टेंस में सामने क्वेश्चन की लिखी हुई है। और एक मेरा प्रोनाउन होगा, वो प्रोनाउन भी वहीं से लेना पड़ेगा जो सेंटेंस में है। मान लीजिए प्रोनाउन खुद ही लिखा हुआ है तो एज इट इज उतार दीजिए, जैसे यहाँ यू था हमने लिख दिया यू, यहाँ भी यू था हमने लिख दिया यू, यहाँ इज था हमने लिख दिया। कभी नाम होता है, नाउन होता है, लड़के का लड़की का नाम, उस हिसाब से हमको लगाना पड़ेगा, ठीक है। प्रोनाउन नहीं होगा तब क्या करेंगे वो भी बताऊंगी, उसका भी एक रूल आएगा अभी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम लोग कर रहे हैं question tags, ठीक है। और रूल नंबर वन में अब आपको इसका बताने वाली हूँ। तो देखो इसके ना रूल नंबर वन एंड टू एक साथ करने वाले हैं हम। Rule number one and rule number two एक साथ करेंगे क्योंकि ये एक दूसरे के ऑपोजिट रूल्स हैं। रूल बोलता है कि अगर हमारा स्टेटमेंट जो भी हमें दिया गया है वो पॉजिटिव है, अगर, ठीक है, अगर स्टेटमेंट कैसा है पॉजिटिव, मतलब कि एसर्टिव। जब मैं पॉजिटिव बोलती हूँ मेरा मतलब होता है एसर्टिव। पॉजिटिव मैं इसीलिए बोल देती हूँ क्योंकि नेगेटिव नहीं है, बट उसको पॉजिटिव नहीं कहते, उसको एसर्टिव कहते हैं। तो जो मेरा क्वेश्चन टैग होगा बच्चों वो कैसा होगा, नेगेटिव होगा। क्या समझ आया? अगर मेरा स्टेटमेंट एसर्टिव है तो क्वेश्चन टैग नेगेटिव होगा। रूल नंबर टू इसका ऑपोजिट होगा। अगर मेरा सेंटेंस नेगेटिव है बच्चों तो जो मेरा क्वेश्चन टैग है वो एसर्टिव होगा। उल्टा, यही सेम चीज मैंने लिखी भी थी, आप ध्यान दोगे ना तो आपको पता चलेगा। ये देखो सेंटेंस कैसा था, नेगेटिव था तो मैंने यहाँ नॉट नहीं लगाया, ये पॉजिटिव था तो यहाँ नॉट है, ये भी पॉजिटिव था तो यहाँ नॉट है। कैसे बनाएंगे अभी और बताऊंगी अच्छे से। तो सेंटेंस फॉर्मेशन में अभी बनाना शुरू करते हैं। मान लीजिए मैं लिखूंगी सेंटेंस कोई पॉजिटिव में, आ, मैंने लिखा, मुझे असर्टिव सेंटेंस चाहिए ना, वी कैन डू दिस। मैंने कैन यहाँ पे क्या क्यों लिखा है, क्योंकि मैं आपको बताना चाह रही हूँ कि हेल्पिंग वर्ब्स के साथ साथ मॉडल वर्ब्स का भी सेम यूज होगा, सारी ऑक्सिलरी वर्ब्स इसमें आ जाएंगी, ठीक है, चाहे is am are was were has have do does did कुछ भी हो, चाहे कोई भी मॉडल वर्ब हो, can could will would shall should may might कुछ भी हो, सब एक साथ मिक्स हो जाएंगी, ठीक है। मेरा क्वेश्चन है वी कैन डू दिस, तो अब मैं इसकी जो क्वेश्चन टैग बनाऊंगी वो कैसे बनाऊंगी, इसी से बना सकती हूँ देखो। और ये पेपर में कैसे आएगा, फिल इन द ब्लैंक ऐसे आ जाएगा। बताओ भाई यहाँ क्या आएगा, या तो एक स्टेटमेंट आ जाएगा और बोला जाएगा इसको क्वेश्चन टैग की फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करके दिखाइए, जैसे कि हमने यहाँ किए थे सेंटेंस को ट्रांसफॉर्म मैंने पूरा पूरा किया था, या फिर इस तरीके से भी आ सकता है पेपर में जहां आपको ऐसे स्टेटमेंट दे दिया जाएगा और फिल इन द ब्लैंक आपको खुद से फिल करना पड़ेगा। चार ऑप्शंस होंगे, आप बताइए आंसर सही क्या है, ठीक है। वी कैन डू दिस कैसे बनाएंगे बताइए। हमें पता है हेल्पिंग वर्ब हमारे पास कैन है, क्लियर। अब हमें पता है प्रोनाउन हमारा वी है, तो कैन वी तो हम पे हो ही गया, लेकिन रूल क्या कह रहा है, स्टेटमेंट असर्टिव है तो क्वेश्चन टैग नेगेटिव होगा। तो मैं कैन वी नहीं लिखूंगी, मैं लिखूंगी कांट वी। बन गया।
I have done my work haven't I. She is looking smart isn't she. Getting the point? Because statement सारे असर्टिव हैं तो इनके जो, अ, question tags होंगे वो सारे के सारे नेगेटिव होंगे। अब उल्टा करते हैं, अब हो गया कि नेगेटिव स्टेटमेंट है तो क्वेश्चन टैग कैसे रहेगा। तो अभी मैं नेगेटिव स्टेटमेंट बनाती हूँ। मान लीजिए मैंने बोला she isn't looking nice, she is not looking beautiful, ठीक, she is not looking beautiful, वो सुंदर लग ही नहीं रही है आज। और ये आ गया मेरा कॉमा और ये आ गया मेरा फिल इन द ब्लैंक। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, करेक्ट फॉर्म फिल करके देनी है, बताइए क्या आएगा। तो अब मेरा नेगेटिव सेंटेंस है तो इतना तो क्लियर हो गया कि क्वेश्चन टैग मेरा पॉजिटिव होगा। अब बस इतना देखना है कि हेल्पिंग वर्ब क्या है, इज है, ओके, और प्रोनाउन क्या है, शी है, तो मैं बोलूंगी इज इज she, not नहीं लगेगा क्योंकि नॉट ऑलरेडी लगा हुआ है। तो रूल नंबर वन, अगर स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो जो मेरा क्वेश्चन टैग है वो नेगेटिव होगा। रूल नंबर टू, अगर क्वेश्चन, अ, स्टेटमेंट नेगेटिव है तो जो क्वेश्चन टैग है वो असर्टिव होगा। क्लियर हो गया बच्चों यहाँ तक का सारा। और जो प्रोनाउन है और जो हेल्पिंग वर्ब है वो एज इट इज लेनी है जो भी सेंटेंस के अंदर होगी। अब मान लीजिए शी की जगह यहाँ पे सपना लिखा होता लड़की का नाम, तो भी मेरा आंसर वही होता, क्योंकि मैंने आपको बता रखी हूँ कि नाम लड़की लड़के के हिसाब से हमको प्रोनाउन सेट कर लेना है। अब बात करते हैं रूल नंबर थ्री की कि ऐसा क्या हो मैम कि हमारे पास में तो प्रोनाउन ही नहीं है, सेंटेंस लिखा हुआ है कोई इंपेरेटिव, ठीक है। मान लीजिए मेरा जो सेंटेंस है वो है इंपेरेटिव सेंटेंस। इंपेरेटिव सेंटेंस दिखने में कुछ ऐसा है, अ, स्विच ऑन द लाइट, एक और लिख लेते हैं। दूसरा सेंटेंस है, दूसरा सेंटेंस है, um, give me my money back. चलो मनी तक लिख लेते हैं, गिव मी माई मनी, ठीक है। अब इन सेंटेंसेस में आप बोलोगे मैम आप ही ने सिखाया था कि हेल्पिंग वर्ब और प्रोनाउन को देख लिया करो। अब ना तो इस सेंटेंस में कोई हेल्पिंग वर्ब और प्रोनाउन है ना इसमें, इसीलिए नहीं है बिकॉज ये एक इंपेरेटिव सेंटेंस है। तो इंपेरेटिव सेंटेंस में हमारे पास में ना तो कोई प्रोनाउन होता है ना कोई हेल्पिंग वर्ब होती है, ये सीधे वर्ब से शुरू होते हैं। प्रोनाउन और हेल्पिंग वर्ब वाला पार्ट ये खा लेते हैं और फिर सीधे वर्ब से शुरू हो जाते हैं। तो अब ऐसे में हम लोग क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पे एक हेल्पिंग वर्ब मतलब बनी बनाई आपके लिए तैयार है, आपको हर बार वही यूज करना है। हम यूज करेंगे विल यू, क्या करेंगे, विल यू। तो प्रोनाउन हमारे पास में यू रहेगा और जो हेल्पिंग वर्ब है वो हमारे पास में विल रहेगी। अब हमारे पास में ऑप्शन है बच्चों कि कभी-कभी तो हम लोग विल यू यूज करेंगे और कभी-कभी हम लोग वॉन्ट यू भी यूज करेंगे। तो इतना तो सिंपल है कि जब नेगेटिव होगा तो विल यू ही यूज होगा, जब भी नेगेटिव होगा तो विल यू ही यूज होगा, ये तो सिंपल है। लेकिन कभी-कभी पॉजिटिव में will you and won't you दोनों ही यूज हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द सेंटेंस। इसमें कोई बहस नहीं है कि नहीं वॉन्ट यू ही होगा या विल यू ही होगा, जो आपको सेंटेंस में अच्छा लगे। मान लीजिए मुझे बोलना है switch on the fridge, switch on the light, तो मैं बोलूंगी विल यू, करोगे क्या प्लीज मेरे लिए काम? और मैं बोलूंगी गिव मी माई मनी, मेरा पैसा वापस दो। मुझे डाउट है कि देगा नहीं, तो मैं बोलूंगी वोंट यू, नहीं दोगे क्या, है ना? समझे क्या? जैसे हिंदी में खुद से देखो आप क्या बोलोगे कि मेरा पैसा वापस दे, देगा कि नहीं देगा, तो विल यू और वोंट यू। तो मैं वोंट यू पे ज़्यादा एम्फेसाइज करूंगी क्योंकि बहुत दिनों से दे नहीं रहा है और मुझे लग नहीं रहा है कि देगा, तो मैं इसको नेगेटिव में लेके जाऊंगी। अदरवाइज सीधे सीधे आप हमेशा विल यू, इसमें विल यू भी लिखेंगे तो भी ठीक है, समझ रहे हैं? देगा कि नहीं देगा ये वही है, विल यू और वोंट यू। <laughs> तो give me my money back, मेरे को मेरा पैसा वापस दे, कॉमा भी आएगा प्लीज, कॉमा अगर नहीं लगाया तो लगा दीजिएगा, ठीक है। तो ये हो गया इंपेरेटिव करने का तरीका। Come here, will you, um, don't talk to me, won't you, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, नेगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस दोनों तरीके से बनाए जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट, uh, question tag के रूल नंबर फोर की, ठीक है। uh, नेक्स्ट जो हमारा रूल रहेगा वो रहेगा ऐसे टाइम पर जब आपके पास में question tag तो, अ, अ, सेंटेंस तो इंपेरेटिव है लेकिन वो लेटस वाला है। सेंटेंस कौन सा है? लेटस वाला, लेटस, क्योंकि ये भी इंपेरेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं बट लेटस से शुरू होते हैं। मैंने आपको रिपोर्टेड स्पीच में सिखाया है अगर आपको याद होगा तो, ठीक है। तो लेटस के केस में हमें क्या करना है, जैसे मैंने बोला let us go to see the movie, चलिए सब लोग मिलकर मूवी देखने चलते हैं, बनाइए क्या लगेगा आगे, let us go to see the movie. तो देखिए लेटस में ना एक, जैसे हमने इंपेरेटिव में एक सीख लिया था विल यू वोंट यू लगेगा, यहाँ लगता है शैल वी, शैल वी, बस। तो कुछ नहीं करना, जैसे ही आपको देखिए सेंटेंस के अंदर लेटस लिखा हुआ है हमको लिख देना है शैल वी। इनमें हम इंपेरेटिव सेंटेंसेस में हम लोग नेगेटिव पॉजिटिव नहीं देखते, स्टेटमेंट वाले सेंटेंसेस में देखते हैं बस, ठीक है। तो इनमें ज़्यादा आपको इशू होना नहीं चाहिए। तो let us go to see the movie, shall we, simple simple आपका बन जाएगा। ये आपका रूल नंबर फोर था बच्चों, और अब रह गया है आपका रूल नंबर फाइव, उसको भी नेक्स्ट स्लाइड पे कर लेते हैं। आई होप ये कर लोगे। Let us go to the park, shall we, propose कर रहे हैं तो शैल वी करके बन जाता है। अब बचा आपका लास्ट वाला, ठीक है, रूल नंबर फाइव जो कि है समबडी नोबडी के बारे में। तो इसको बोलते हैं जब भी सेंटेंस के अंदर समवन, नो वन, एवरीवन इस तरीके के वर्ड्स लिखे हों तो क्या करना चाहिए।
है ना, नो वन, नन, इस तरीके के वर्ड्स होते हैं। तो ऐसे में जो, अ, हेल्पिंग वर्ब आपकी, सॉरी, जो आपका लगता है मेन फॉर्म, वो लगता है डू दे और don't they, do they, don't they, ये भी डिसाइडेड है। तो समवन, नो वन, एवरीवन को हम दे से डिनोट करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला everyone, uh, has arrived, everyone have arrived. Uh, और भी कोई एग्जाम्पल है? हाँ ठीक है, यही कर लेते हैं। एवरीवन, ओहो एक सेकेंड, एवरीवन हैज अराइव्ड, सब लोग आ चुके हैं। अब इसी के हिसाब से मुझे यहाँ पे बनाना रहेगा, तो एवरीवन के साथ मैं बनाऊँगी, अ, हैज के लिए, लेकिन मुझे यहाँ दे लिखना है ना, तो दे के साथ मैं लगाऊँगी haven't. Everyone has arrived, haven't they, और इसमें आपका सब्जेक्ट है आपके पास में, इसीलिए यहाँ पॉजिटिव नेगेटिव का रूल लगेगा। So everyone has arrived, haven't they, ठीक है। None of your friends came to the party. अब देखो ये ना मैंने ने-, जानबूझ के सेकंड फॉर्म में रखा है, क्योंकि हम हमेशा डू और डोंट नहीं करेंगे, इसको हम डिड भी कर सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन टेंस। अब वो डू था प्रेजेंट में और ये डिड नॉट हो जाएगा आपका पास्ट में, ठीक है। तो मैं क्या बोलूंगी, none of your friends came to the party, और पूछूँगी लास्ट में क्वेश्चन टैग, तो मैं बोलूंगी दे तो आएगा ही आएगा, दे के साथ में आएगा डिडंट दे। अच्छा नहीं, डिड दे आएगा क्योंकि none is already a negative sentence, तो मैं बोलूंगी डिड दे, क्या वो आए थे। क्लियर हो गया। ये होता है आपका, अ, do, uh, sorry, someone and everyone type के सेंटेंस। तो ये आपका रूल नंबर फाइव था, बस इतने ही आते हैं, इससे ज्यादा कुछ नहीं आते। अब मैं आपको तीन सेंटेंसेस दे रही हूँ, ठीक है, और आपको इन तीनों सेंटेंसेस का मुझे आंसर चैट सेक्शन में लिखकर बच्चों देना है। Ready everyone? I am giving you three sentences. Sentence number one, let's go to mall, ठीक है, बताइए क्या होगा। कोमा जरूर लगेगा, प्लीज इस कोमा का ध्यान रखिए, अगर मैं नहीं लगा रही हूँ आप ध्यान जरूर रखिएगा। अम, we shall overcome, comma, Open the door. इन तीनों का आंसर मुझे चैट सेक्शन में चाहिए आपके through. Make sure that you answer it well. देख लीजिए सब लोग एक बार चैट सेक्शन में आंसर इनके आपको देने हैं, ठीक। Uh, और कमेंट सेक्शन में if you are watching this video recorded. And I hope question tag का फंडा आपको क्लियर हो गया। कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर डालिएगा, आई विल डेफिनेटली आंसर। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone and take care.